नमस्कार दोस्तों, welcome to study news. आज हम बात करेंगे Canada देश के बारे में, जो सबसे लंबी कोस्ट लाइन वाला देश है और विश्व का दूसरा सबसे बड़ा और North America का सबसे बड़ा देश है। तो let's start. Canada North America का एक खूबसूरत और इम्पोर्टेंट देश है, जो नॉर्थ अटलांटिक सी और नॉर्थ पैसिफिक सी के बीच में पड़ता है। मैं आपको मैप में दिखाता हूँ। तो इस वर्ल्ड मैप में आप देख सकते हैं, ये है इंडिया। इधर से हम लोग नॉर्थ की ओर जाएंगे तो ये पड़ता है North America. North America में ये United States of America है, इसी के ऊपर Canada है ये। इसके वेस्ट में नॉर्थ पैसिफिक ओशियन है और ईस्ट में नॉर्थ अटलांटिक ओशियन है। और ये है यूएसए का एक स्टेट Alaska. Canada की राजधानी ओटावा है। Canada को लैंड ऑफ लिली या लैंड ऑफ मेपल कहा जाता है। ये इनका नेशनल फ्लैग है। इस फ्लैग में मेपल लीफ को दर्शाया गया है। इस लिस्ट में आप देखिए, Canada की कोस्ट लाइन लगभग दो लाख दो हज़ार किलोमीटर है और वर्ल्ड रिसोर्स इंस्टीट्यूट के हिसाब से दो लाख पैंसठ हज़ार लगभग है। Canada के बाद नॉर्वे है, फिर इंडोनेशिया है और पंद्रहवें स्थान पर इंडिया है। Canada का क्षेत्रफल निन्यानवे लाख पचासी हज़ार वर्ग किलोमीटर लगभग है। इसकी Total population तीन करोड़ छिहत्तर लाख लगभग है। ये अपना independence डे और republic day एक july को मनाते हैं। इनकी official language French और English है। यहाँ पर Ethnic ग्रुप में सबसे ज़्यादा तिहत्तर प्रतिशत लगभग European रहते हैं और सत्रह प्रतिशत लगभग Asian रहते हैं और पाँच प्रतिशत Indigenous रहते हैं। और भी वेरियस Ethnic ग्रुप यहाँ रहते हैं। Canada के नेशनल सिंबल की बात की जाए तो यहाँ का नेशनल स्पोर्ट समर में लैक्रोसे होता है और विंटर में आइस हॉकी होता है। यहाँ के नेशनल एनिमल है बेवर। Canada के लेजिस्लेचर को पार्लियामेंट कहते हैं, जिसमें अपर हाउस को सेनेट और लोअर हाउस को हाउस ऑफ कॉमन्स कहा जाता है। Canada के प्राइम मिनिस्टर जस्टिन ट्रूडो हैं इस वक्त। Canada शब्द कनाटा से लिया गया है, जिसका अर्थ होता है विलेज या समुदाय। Canada के इतिहास के बारे में बात करें तो यूरोपीय उपनिवेशवाद का पहला उदाहरण नॉर्समैन द्वारा 1000 ईस्वी के आसपास न्यू फाउंडलैंड में लेसेक्स में देखने को मिलता है। इसके बाद सीधे चौदह में इटालियन नाविक जॉन कैबोट ने Canada के अटलांटिक तट का पता लगाया और इंग्लैंड के राजा हेनरी सेवन्थ के नाम पर अधिकार प्रतिपादित किया। इसके बाद ही बॉस्क और पुर्तगालियों ने पुर्तगालियों नाविकों ने सोलहवीं सदी में अटलांटिक तट पर मछली पकड़ने और व्हेल का शिकार करने के लिए चौकियाँ स्थापित की।
सन 1534 में French एक्सप्लोरर जैक्स कार्टियर ने Canada में सेंट लॉरेंस नदी की खोज की और फ्रांस के राजा फ्रांसिस फ़र्स्ट के नाम से वहाँ के क्षेत्र पर आधिपत्य कर व्यापार चौकियाँ स्थापित की। French खोजी सैमुअल डी चैपलिन 1603 ईस्वी में वहाँ पहुँचे और पहले स्थायी यूरोपीय बस्ती पोर्ट रॉयल 1605 ईस्वी में और क्यूबेक सिटी 1608 ईस्वी में स्थापित की थी। इसके बाद पेरिस की संधि सन सत्रह ईस्वी के बाद Canada के अधिकतर हिस्सों में अंग्रेज़ों का अधिकार हो गया। कई संवैधानिक सम्मेलनों के बाद अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में संविधान अधिनियम के तहत 1 जुलाई अठारह सौ सड़सठ को चार प्रांतों ओंटारियो, क्यूबेक, नोवा स्कोटिया और न्यू ब्रंसविक की आधिकारिक तौर पर आज़ादी की घोषणा कर दी गई। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये पेज है Canadian Charter of Right and Freedoms का। Canada ज्योग्राफिकली North America का एक इम्पोर्टेंट देश है। ये अपनी बॉर्डर नॉर्थ वेस्ट में यूएस के अलास्का से शेयर करता है और सदर्न पार्ट में यूएस से 49 डिग्री उत्तरी अक्षांश द्वारा बॉर्डर शेयर करता है। यह विश्व की दो देशों के बीच की सबसे लंबी बॉर्डर है। Canada में फ्रेश वाटर की बहुत सारे रिजर्व्स हैं। Canada में तेरह राज्य हैं। इसके केवल दो ही स्टेट्स लैंडलॉक्ड हैं, जिसमें अल्बर्टा और सस्केचुआन हैं। इस देश की जलवायु शीतोष्ण है। Canadian Shield पर यहाँ लगभग बयालीस प्रतिशत भूभाग वनों से घिरा हुआ है, जिसमें लगभग नब्बे प्रतिशत वन शंकुधारी वृक्षों के हैं। यहाँ पर वन आधारित उद्योगों को लंबरिंग कहा जाता है और इन उद्योगों में काम करने वाले वर्कर्स को लंबर जैक कहा जाता है। Canada में लगभग 20 लाख से ज़्यादा लेक्स हैं, जिसमें पाँच लेक्स तो 100 वर्ग किलोमीटर से भी ज़्यादा के हैं। Canada में बहुत सारे एक्टिव वॉल्केनोज भी हैं, जिसमें मेनली माउंट मीगस मैसिफ है, माउंट गारबेल्डी है, माउंट सेले मैसिफ है। Canada में विविध जलवायु पाई जाती है। जलवायु समशीतोष्ण पर अलग अलग होती है। ब्रिटिश कोलंबिया के पश्चिम तट पर और उत्तर में उपोष्ण जलवायु है। यहाँ पर अधिकांश वर्ष बर्फ़ के साथ एक ध्रुवीय जलवायु भी होती है। यहाँ के पर्वत श्रेणियों में सबसे महत्वपूर्ण अपलेशियन पर्वत श्रेणी है, जो Canada के पूर्वी भाग में अटलांटिक ओशियन के किनारे फैला हुआ है। अपलेशियन पर्वत श्रेणियाँ लगभग 380 मिलियन वर्ष पुरानी हैं। अपलेशियन श्रृंखलाओं में माउंट जैक्स कार्टियर इम्पोर्टेंट है, जिसमें क्यूबेक चोटी है जो 4160 फीट ऊँची है।
यहाँ Canada के कुछ माउंटेन्स को दर्शाया गया है, जिसमें सेंट एलिस माउंटेन, जो Alaska के दक्षिणी भाग से होते हुए Canada में फैला हुआ है। किटीमेट रेंजेस, जो Canada के पश्चिमी भाग में फैला हुआ है। Canada में न्यू ब्रंसविक में माउंट कार्लटन 2680 फीट ऊंचा है। न्यू फाउंडलैंड में केबॉक्स 2671 फीट ऊंची पर्वत चोटी है। अपलेशियन पर्वत समृद्ध स्थानिक वनस्पतियों और जीवों से समृद्ध है। Canada और यूएसए के बॉर्डर पे ग्रेट लेक्स का विस्तार है, जो Canada के क्यूबेक और ओंटारियो के दक्षिणी हिस्से में फैले हुए हैं। ग्रेट लेक्स पूरी तरह से Canada में ओंटारियो द्वारा सीमाबद्ध हैं। ग्रेट लेक्स में Lake Superior, Lake Michigan, Lake Huron, Lake Ontario और लेक इरिन हैं। Canada के नदियों की बात की जाए तो Canada में दो प्रमुख और लंबी नदियाँ हैं, जिसमें मैकेंजी नदी और सेंट लॉरेंस नदी है। इनमें सेंट लॉरेंस नदी ग्रेट लेक से निकलती है और सेंट लॉरेंस गल्फ में जाके गिरती है। सेंट लॉरेंस नदी की लंबाई 3000 किलोमीटर लगभग है। दूसरी है मैकेंजी नदी, जो Canada के भीतर लगभग 10 लंबी नदियों को पार करते हुए जाती है। मैकेंजी नदी की लंबाई 4200 किलोमीटर लगभग है। एग्रीकल्चर की बात की जाए तो Canada एग्रीकल्चर में अग्रणी देशों में से है। Canada में गेहूं और अनाजों की खेती बहुत बड़े स्तर पर की जाती है। Canada दुनिया में कृषि उत्पादों के सबसे बड़े आपूर्तिकर्ताओं में से एक है। Canada अपने अधिकांश फसलों को दक्षिणी अमेरिका और उत्तरी अमेरिका में ही बांट देता है। Canada का कृषि क्षेत्र हर साल लगातार बढ़ रहा है। देश के जीडीपी में वहाँ की एग्रीकल्चर का भाग आठ प्रतिशत है। Canada में तेल और प्राकृतिक गैस की प्रचुरता है। Canada में दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा तेल भंडार है। ये बड़ी मात्रा में हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर का भी इस्तेमाल करते हैं। प्रचुर मात्रा में ऊर्जा संसाधन उपलब्ध होने के कारण Canada का तेल निर्यात और अन्य ऊर्जा संबंधी उत्पाद देश का जीडीपी का दो दशमलव नौ परसेंट है। इस मैप में आप Canada में यूरेनियम माइंस को देख सकते हैं। इसमें Port Radium, Beaver Lodge, Cigar Lakes प्रमुख हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कजाकिस्तान के बाद Canada दूसरा सबसे बड़ा देश है यूरेनियम प्रोडक्शन में, जिसका हिस्सा तेरह दशमलव नौ प्रतिशत है। Canada का टेक्नोलॉजी इंडस्ट्री भी दुनिया के सबसे मजबूत इंडस्ट्रियों में से एक है। Canada का टेक्नोलॉजी इंडस्ट्री भी लगातार विस्तार कर रहा है। Canada Canada में दुनिया भर से नई टेक्नोलॉजी इंडस्ट्रियाँ यहाँ पर आ रही हैं।
Canada का टेक्नोलॉजी इंडस्ट्री वर्तमान में digital media, wireless infrastructure, e commerce और जनरल इंटरनेट सर्विसेज से समृद्ध है। Canada की जीडीपी का एक बहुत बड़ा हिस्सा लगभग 80 प्रतिशत सर्विसेज का है। पूरे देश में लगभग तीन चौथाई रोज़गार सिर्फ सर्विस सेक्टर से मिलते हैं। सर्विस सेक्टर में रिटेल, बिजनेस, एजुकेशन और हेल्थ मेकअप जैसी चीज़ें इसका बड़ा पोर्शन है। Canada का टूरिज़्म सेक्टर भी बेहतरीन है। यह वहाँ के जीडीपी का 12 प्रतिशत है। Canada में अधिकतर यूएसए से लोग घूमने जाते हैं। हालिया हेरिटेज साइट की बात करें तो एक है writing on stone. Writing on stone पे वहाँ के ब्लैकफुट की रचनाएँ हैं, जो वहाँ के लिए बहुत पवित्र मानी जाती है। इसे 2019 में हेरिटेज साइट में सम्मिलित किया गया था। और दूसरा है पिमाचवीन अकी। यह एक सुंदर परिदृश्य है। इस साइट को 2013 के में विचार के लिए प्रस्तुत किया गया था, जिसे 2018 में हेरिटेज साइट में शामिल किया गया। Canada एक डेवलप्ड कंट्री है। यहाँ की nominal per capita income seventh highest है। Canada बहुत सारे इंटरनेशनल इंटर गवर्नमेंटल इंस्टीट्यूशंस का हिस्सा है, जिसमें यूनाइटेड नेशंस का, नाटो का, जी सेवन का, ग्रुप ऑफ टेन का और जी ट्वेंटी का हिस्सा है ये। Canada North America free trade agreement और Asia Pacific economic corporation forum का भी हिस्सा है। Canada के प्रमुख प्रांतों में ब्रिटिश कोलंबिया प्रांत है, जिसकी राजधानी प्रिंस जॉर्ज है। यह Canada के पश्चिमी क्षेत्र का सर्वाधिक जनसंख्या वाला प्रांत है, जो लंबरिंग उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। इसी प्रांत में स्थित वैंकूवर सॉफ्टवेयर उद्योग, डिब्बाबंद मछली के लिए प्रसिद्ध है। यहाँ Canada के पश्चिमी क्षेत्र का सर्वाधिक जनसंख्या वाला शहर है। यह अखबारी कागज़ के लिए भी प्रसिद्ध है। इस प्रांत में वैंकूवर द्वीप के दक्षिणी तट पर स्थित विक्टोरिया Canada का सबसे बड़ा नौसैनिक अड्डा है। दूसरा प्रमुख प्रांत है मैनिटोबा, जिसकी राजधानी विनीपेग है। यह Canada के दक्षिणी भाग में फैला प्रांत, जिसके दक्षिण में शीतोष्ण घास के मैदान प्रेयरी का विस्तार है। इसी मैदान में विनीपेग झील के दक्षिणी तट पर स्थित विनीपेग शहर विश्व की सबसे बड़ी गेहूँ की मंडी है। तीसरा बड़ा प्रांत है ओंटारियो प्रांत, जिसकी राजधानी थंडर बे है। यह Canada का सर्वाधिक जनसंख्या वाला प्रांत है। इस देश का एकमात्र ऐसा प्रांत जिसकी सीमा मिशिगन झील को छोड़कर सभी ग्रेट लेक्स के साथ लगी हुई है, जिसमें सुपीरियर, ह्यूरन, ईरी और ओंटारियो झील के साथ है। इस प्रांत में ह्यूरन झील के उत्तर में स्थित सडबरी विश्व की सबसे बड़ी निकिल की खान है। इस प्रांत में ईरी झील के उत्तर पूर्वी तट पर स्थित हैमिल्टन Canada में सबसे बड़ा लौह अयस्क केंद्र है। इसे Canada का बर्मिंघम भी कहा जाता है। इसी प्रांत में Canada का सर्वाधिक जनसंख्या वाला शहर टोरंटो, ओंटारियो झील के उत्तर पश्चिम तट पर स्थित Canada का सर्वाधिक जनसंख्या वाला शहर है। इसी प्रांत में Canada की राजधानी ओटावा भी स्थित है। अगला प्रांत है क्यूबेक, जिसकी राजधानी मॉन्ट्रियल है। यह Canada का सबसे बड़ा प्रांत है, जिसका विस्तार हडसन की खाड़ी एवं अटलांटिक महासागर के मध्य है। यह धात्विक खनिजों के भंडार के लिए प्रसिद्ध है। इसी प्रांत में स्थित सेफरविले और बाबुश नगर Canada की सबसे बड़ी लौह अयस्क की खान है। इसी प्रांत में सेंट लॉरेंस एवं ओटावा नदी के संगम पर स्थित मॉन्ट्रियल अखबारी कागज़ एवं जहाज़ निर्माण उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। एक और प्रांत है जिसका नाम है न्यू फाउंडलैंड प्रांत। इसकी राजधानी सेंट जॉन्स है। यह Canada के पूर्वी भाग में फैला हुआ प्रांत है, जहाँ विश्व प्रसिद्ध मछली उत्पादक केंद्र ग्रैंड बैंक है, जिसका मुख्यालय सेंट जॉन्स है। न्यू फाउंडलैंड द्वीप के निकट गल्फ स्ट्रीम की गर्म जलधारा और लेब्राडोर की ठंडी जलधारा आकर मिलती है, जिसके कारण यहाँ कोहरा छा जाता है और यहीं पे प्लैंकटस नामक काई जम जाती है, जो मछलियों का मुख्य भोजन है। जब मछलियाँ इसे खाने के लिए आती हैं तो पकड़ी जाती है। यहाँ हेरिंग, कॉड, पोलाक प्रजाति की मछलियाँ पकड़ी जाती हैं। तो ये थी पूरी जानकारी Canada के बारे में। आई होप आपको यहाँ पे बहुत कुछ जानने को मिला होगा। So thanks for watching this video. Please subscribe, share और कमेंट।